कुछ दिन बाद शिखा माँ बाप के कहने पर वापस ससुराल आ जाती है। हाँ आ गई। गई तो इतना नाटक करके थी कि जैसे वापस ही नहीं आने वाली हो। आप तो बड़ी जल्दी आ गई लेकिन। देखो पिंकी, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है। मैं मेरे मम्मी पापा का कहना टाल नहीं सकती थी, इसलिए यहाँ वापस आई हूँ, वरना मुझे यहाँ वापस आने का कोई शौक नहीं था। अरे वाह भाभी, इस बार मायके से ज़ुबान चलाना भी सीख कर आई हो क्या? जब से आई हो तब से कैंची की तरह ज़ुबान चल रही है। हाँ पिंकी, तुम्हारे साथ रहना है तो थोड़ा बहुत ज़ुबान चलाना सीखना ही पड़ेगा ना। तुम्हारे घर वाले तो तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। वाह बहू, आते ही मेरी फूल सी बेटी के पीछे पड़ गई। तू नहीं थी तब भी घर में शांति थी, आते ही कलेश शुरू कर दिया। माँ जी, आप हमेशा मुझे ही क्यों बोलती हो? मैं तो सिर्फ़ पिंकी की बात का जवाब ही दे रही हूँ ना। देख लो मम्मी, तुमसे भी ज़ुबान लड़ाकर बात करती हैं भाभी तो। सही कह रही हो पिंकी, इस शिखा के तेवर बदले लग रहे हैं। न जाने क्या सीख कर आई है मायके से। क्या पता इसके माँ बाप ने इसे क्या सिखाया है। आई है तब से कभी मुझसे कभी आपसे ज़ुबान लड़ा रही है, बहस कर रही है। पिंकी, मेरे मम्मी पापा को बीच में मत लाओ, जो भी बात करनी है तो मुझसे करो। अपनी अकड़ और अपनी आवाज़ नीचे रखकर बात करो मुझसे, समझ गई? वरना आपके लिए अच्छा नहीं होगा। और जाइए किचन में खाना बनाइए, जाइए। जाओ शिखा, पिंकी ने कहा ना खाना बनाने को, तो खाना बनाओ, जाओ। ठीक है माँ जी, आप कह रही हो मैं वैसा ही करती हूँ। शिखा फिर रसोई में आ जाती है और सास का बताया काम भी करने लगती है। कुछ देर बाद पिंकी रसोई में आती है। अब क्या सारा दिन किचन में ही निकाल दोगी? घर का कोई और काम करना है या नहीं करना है तुम्हें? नहीं पिंकी, मैं बस बाहर ही आ रही थी। बस जरा ये किचन का सामान इधर उधर हो गया था, उसे सही से लगा रही थी। मतलब भाभी तुम कहना क्या चाहती हो कि तुम घर में थी तो सब चीज सही से थी और तुम घर में नहीं थी तो घर का सारा सामान यहाँ वहाँ हो गया? नहीं नहीं पिंकी, मेरे कहने का वो मतलब बिल्कुल भी नहीं था। हाँ सब समझ रही हूँ क्या मतलब था और क्या नहीं। ज़्यादा सीधा बनने का नाटक मत करो मेरे सामने। सब तुम्हारे भोलेपन को सच मान लेते होंगे, लेकिन मुझे पता है कि तुम कितनी जहरीली हो। पिंकी, आखिर तुम क्या चाहती हो? क्यों तुम मुझसे हमेशा इसी तरह बात करती हो? आखिर मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है पिंकी? घर में इतनी ज़ुबान लड़ाती हो, वो कम है क्या? और तुम कर क्या सकती हो? बस मुझसे जलती रहती हो तुम, और तुम्हें कुछ आता भी है क्या? पिंकी, तुम मेरी छोटी बहन जैसी हो, मैं भला तुमसे क्यों जलूँगी पिंकी?
ये अच्छे बनने का नाटक ना वहां करो जहां चलेगा, मेरे सामने तुम्हारा यह नाटक काम नहीं आएगा। जब से इस घर में पैर रखा है, इस घर की दशा ही बदल गई है। पहले भैया को बिजनेस में इतना फायदा होता था, घर में कभी पैसों की कमी नहीं हुई, लेकिन जब से तुमने इस घर में पैर रखा है तब से तो भैया को बस लॉस ही लॉस देखने मिल रहा है। पनौती बनकर इस घर में आई हो तुम। नहीं पिंकी प्लीज ऐसे शब्द मत बोलो मेरे लिए, मैंने कुछ नहीं बिगाड़ा है किसी का भी। क्यों तुम हमेशा मुझसे इसी तरह बात करती हो? शिखा रोकर वहां से चली जाती है। कुछ दिन बाद। क्या हुआ बेटी, बड़ी परेशान लग रही हो, सब ठीक तो है ना? मम्मी, कॉलेज से फोन आया था, परसों फीस की आखिरी तारीख है, अगर फीस नहीं भरी तो मुझे एग्जाम में बैठने नहीं देंगे। अरे बैठने नहीं देंगे तो खड़े खड़े एग्जाम दे देना, उससे क्या फर्क पड़ता है? अरे मम्मी बैठने नहीं देंगे मतलब एग्जाम नहीं देने देंगे। तो पिंकी अब तुम क्या करोगी? करूंगी क्या, फीस भरनी पड़ेगी। भैया से तीन हफ्ते से फीस मांग रही हूँ, लेकिन उन्होंने अभी तक पैसे नहीं दिए। वो अभी उन्हें बिजनेस में बहुत लॉस चल रहा है ना, शायद इसलिए अभी तक उन्होंने तुम्हारी फीस नहीं भरी है। पर तुम चिंता मत करो, मैं आज ही इनसे बात करती हूँ। तुमसे किसी ने बात करने को कहा क्या? नहीं ना, तो ज्यादा बनो मत, मेरे भैया हैं, मैं खुद बात कर लूंगी। अरे पिंकी, मैं तो तुम्हारे अच्छे के लिए बोल रही हूँ। तुम्हें मेरा अच्छा या बुरा सोचने की जरूरत नहीं है, मैं मेरा अच्छा या बुरा खुद सोच सकती हूँ। तुम अपने काम से काम रखो और तुम जाओ अपने कमरे में। मैं नहीं चाहती हूँ कि जब मेरे भैया से मैं बात करूँ तब तुम यहाँ खड़ी होकर सुनो। हाँ शिखा, तू जा अपने कमरे में, ये सब बातें तेरे मतलब की नहीं हैं। शिखा फिर निराश होकर वहां से चली जाती है। कुछ देर बाद उसका पति भी कमरे में आता है। आ गए आप? आपने पिंकी के कॉलेज की फीस अभी तक क्यों नहीं भरी? बेचारी कितनी परेशान है। आपने पिंकी से बात करी?
देखो शिखा, मैंने पिंकी से भी कह दिया है और मैं तुमसे भी कह रहा हूँ, मेरे पास अभी इतने पैसे नहीं हैं कि मैं पिंकी की साल भर की फीस भर पाऊँ।
आपको पता है ना कि आप फीस नहीं भरोगे तो पिंकी का पूरा साल बर्बाद हो जाएगा?
हाँ मुझे पता है, लेकिन पैसे नहीं है तो मैं भी क्या करूं? एक साल खराब हो जाएगा तो कोई बड़ी बात नहीं है, अगले साल पिंकी फिर से एग्जाम दे देगी। और अब मुझे नींद आ रही है, मुझे सोना है।
अब शिखा बहुत टेंशन में आ जाती है। अगले दिन, mummy thank you so much.
किस बात का thank you बेटा? क्या हुआ, बहुत खुश लग रही हो?
मम्मी आपने मेरे कॉलेज की फीस भर दी ना, उसके लिए thank you.
नहीं बेटा, मेरे पास कहाँ इतने पैसे थे जब मैं तुम्हारी फीस भरती। जरूर तुम्हारे भैया ने ही तुम्हारी फीस भरी होगी।
नहीं मम्मी, मैंने भैया से अभी बात करी, उन्होंने बोला कि उन्होंने फीस नहीं भरी है, तो आखिर मेरी फीस किसने भरी होगी मम्मी? पिंकी, तुम्हारी फीस मैंने भरी है। क्या तुमने? तुम्हारे पास इतने पैसे कहाँ से आए? वो मुझे मेरे मायके से जो झुमके मिले थे, मैंने वो बेचकर तुम्हारी फीस भर दी। क्या तुमने तुमने अपने झुमके मेरे लिए बेच दिए? मेरी फीस भरने के लिए तुमने अपने झुमके बेच दिए? लेकिन क्यों? तुमने अपने झुमके क्यों बेचे? क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि तुम्हारा साल खराब हो। मुझे पता है कि तुम्हें पढ़ने का कितना शौक है, फिर भला मैं तुम्हारा साल कैसे बर्बाद होने देती? ले, लेकिन मेरे लिए तुमने अपने झुमके क्यों बेचे? मैं तो तुमसे अच्छे से बात भी नहीं करती हूँ। क्योंकि पिंकी तुम मेरी छोटी बहन जैसी हो और बहनों में लड़ाई होती रहती है, इसका मतलब ये नहीं है कि उनमें प्यार नहीं है। मैंने आपसे जो भी बदतमीजी करी उसके लिए मुझे माफ कर दो भाभी। कोई बात नहीं पिंकी, मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ। उसके बाद पिंकी और शिखा हमेशा प्यार से एक दूसरे के साथ रहते हैं।